दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dev GK tricks में। तो दोस्तों हमारे चैनल पर लेखपाल की तैयारी कराई जा रही है, जहां पर आपको Grameen parivesh और आपकी हिंदी, साथ में UPGK और आपकी सामान्य जानकारी के टेस्ट यहां पर कराए जा रहे हैं। ये क्लास सुबह सात बजे होती है। अगर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं अभी आता है तो सुबह सात बजे यहाँ पर टेस्ट लगा सकते हैं। और जो भी भाई बहन पहली बार आए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट के माध्यम से Grameen parivesh की थ्योरी और ऑब्जेक्टिव टेस्ट पेपर UPGK हिंदी के आप MODEL PAPER लगा सकते हैं। और आज हम लोग देखेंगे जो आपकी सामान्य जानकारी है, कितनी तैयारी हो चुकी है, यहाँ पर आपको देखना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका प्रश्न दिया गया है कि जनसंख्या के आधार पर देशों और आपके कह सकते हैं निर्भरताओं की सूची में भारत की रैंक क्या है। जनसंख्या के हिसाब से पूछा है, सिंपल सी बात है। तो पहला स्थान आपकी चाइना का आता है और दूसरा स्थान किसका आता है, तो आपके भारत का आता है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, तो ऑप्शन आपका भी हो जाएगा दो। ठीक है, यहाँ पर क्या भरा जाएगा, दो भरा जाएगा, क्योंकि भारत का स्थान जो आता है जनसंख्या के हिसाब से वो दूसरा आता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा आपसे अनुच्छेद के प्रावधानों के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जा सकता है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि इस खाली स्थान में क्या भरा जाएगा, और हमने आपको बताया था कि जो राज्यसभा है और लोकसभा है इसकी संयुक्त की जो बैठक है इसको बुलाने का कार्य करता है राष्ट्रपति। बुलाने के लिए दो तीन वर्ड होते हैं, जैसे आहूत करना, ठीक है, बुलाना, आहूत करना, ये आपके राष्ट्रपति करते हैं। और ये जो आपका आर्टिकल है वो आपका कौन सा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी नंबर 108। ठीक है, यहाँ पर क्या भरा जाएगा, 108 भरा जाएगा। तो आर्टिकल 108 के तहत राष्ट्रपति लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक को बुलाता है। लेकिन अगर बात करें अध्यक्षता कौन करता है, तो अध्यक्षता करता है लोक लोकसभा का जो आपका अध्यक्ष होता है, अर्थात स्पीकर करता है, याद रखिएगा। ठीक है, और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे कि लोकसभा में मतदान करते समय टाई की स्थिति में के पास वोट डालने का अधिकार होता है। मतलब कह सकते हैं कि लोकसभा में अगर आपका मतदान पड़ रहा है किसी भी चीज़ के लिए, और ऐसी स्थिति में कह सकते हैं कि वोट जो आपके हैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आपके पड़े हैं, तो भाई जीत उसी की होगी जो फिफ्टी परसेंट के ऊपर होगी। तो ऐसी स्थिति में कह सकते हैं जो आपका वोट देने का अधिकार होता है टाई की स्थिति में, वो कौन दे सकता है, तो जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है स्पीकर। ठीक है, स्पीकर के द्वारा कह सकते हैं वो वोट दे सकता है। ठीक है, और ये तभी होता है जब कह सकते हैं कि दोनों पक्षों में वोट आपके क्या हो, बराबर हो, तब देता है स्पीकर। ठीक है, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा आपसे कि एक आदमी पाँच मीटर की दूरी पर साफ नहीं देख पाता है, वह किस रोग से प्रभावित है, ये कह सकते हैं ग्रसित है।
तो देख सकते हैं सिर्फ कितना दूरी दिया गया है, पाँच मीटर। और भाई पाँच मीटर की अगर दूरी वो नहीं देख पाता है तो इसका मतलब है कि उसे बीमारी है या उसे जो रोग है वो आपका है मायोपिया, ठीक है। मायोपिया अर्थात आपका निकट दृष्टि दोष है, उसे दोष क्या है, निकट दृष्टि दोष है। तो इस प्रकार से ऑप्शन रेट आपके यहाँ पर चौवन का हो जाएगा आपका बी नंबर। समझ में आ गया ना। चलिए अगला प्रश्न आपसे दिया गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि भारत के किस राज्य में भारत में कर्क रेखा, जो कि आपका टॉपिक आपका आंसर के अति समीपस्थ कोई शहर है। यहाँ पर हमने आपको ज्योग्राफी में बताया था कि भारत की कर्क रेखा के पास से जो आपका शहर वो आपका कौन सा है। हमने आपको मैप से भी बताया था कि कर्क रेखा जो आपको जाती है लगभग आपके मध्य से होके जाती है, और इसमें से आपको देखना पड़ता है कि कौन सा शहर किसके पास पड़ रहा है या आपका नहीं पड़ रहा है। ये रेखा जो आपको होती है वो साढ़े तेईस अंश से आपकी जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर आप देखेंगे इन शहरों को तो आपकी कर्क रेखा आपकी आठ राज्यों से गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो इनके अनुसार से आप देखेंगे जो आपका इंदौर शहर है वो आपका सबसे पास पड़ता है, और इंदौर के हिसाब से देखेंगे तो आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा। ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा, बी नंबर, ठीक है, बी नंबर आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि उस पड़ोसी राष्ट्र की पहचान करें जिसके साथ भारत अपनी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। देख लीजिए यहाँ पर कहा गया है सबसे लंबी जो आपकी सीमा रेखा है वो आपकी किसके साथ है। यहाँ पर छप्पन का जवाब देना है। और देख लीजिए सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय जो आपकी है वो आपकी सीमा किसके साथ, तो यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन डी हो जाएगा बांग्लादेश के साथ। किसके साथ? बांग्लादेश के साथ सबसे आपकी लंबी सीमा है। और याद रखिएगा हमने आपको बताया था कि जो आपके आ, सात पड़ोसी देश हैं उनको याद करने की एक ट्रिक होती है, मेरे बचपन का सपना एम बी ए, बचपन का सपना एम बी ए, ठीक है, ये आपके साथ पड़ोसी देश हैं। सबसे ज़्यादा सीमा आपकी बांग्लादेश के साथ और सबसे कम सीमा आपकी अफगानिस्तान के साथ। तो देख लीजिए बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और आपका अफगानिस्तान, ये आपके यहाँ पर याद हो गए होंगे। सबसे लंबी सीमा आपकी किसके साथ है, तो आपके बांग्लादेश के साथ। कितनी है सीमा, तो चार हज़ार छियानवे किलोमीटर ये आपकी सीमा है। यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, अगर क्वेश्चन ये पूछे कि भारत के कितने राज्य हैं जो आपकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा मिलाते हैं, तो आपके सत्रह राज्य हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को स्पर्श करते हैं। याद रहेगा, क्लियर है। चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है, कह रहा आपसे ताजमहल के सुलेखक जिन्हें बोलते हैं कैलीग्राफर ने सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में इसकी रचना की और पूरा किया। ताजमहल के सुलेखक, यहाँ पर ताजमहल के सुलेखक जो हैं वो आपके हैं, ऑप्शन यहाँ पर आपका सी हो जाएगा। ये आपके हैं कौन? अमानत खान सिराजी। हो सकता है पहली बार आपने पढ़ा हो। तो यहाँ पर देखिए ताजमहल के सुलेखक जो आपके हैं वो आपके अमानत खान सिराजी ने आपके सोलह सौ अड़तालीस ईस्वी में इसकी रचना की और इसे पूरा भी किया गया। ठीक है, यहाँ पर ताजमहल बनाने की बात नहीं हो रही है, रचना की बात किया गया है। ठीक है, अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला दिया गया है कि स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी जो दी गई थी, ये आपको किस किस सन में दी गई थी? यहाँ पर आपको खाली स्थान बनना है। और सिंपल सी बात आप जानते हैं कि जो आपके तेईस मार्च को मनाया जाता है शहीद दिवस, है ना, तेईस मार्च, और तेईस मार्च सन उन्नीस सौ इकतीस, ठीक है, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस की रात को उनकी, उनको देशभक्ति के अपराध की संज्ञा देकर अंग्रेजों द्वारा यहाँ पर फांसी पर इन्हें लटका दिया गया था। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर भरा जाएगा तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस। ऑप्शन आपको यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? बी वाला आपको हो जाएगा। डेट याद रखिएगा, तेईस मार्च ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला प्रश्न आपका दिया है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मेरोकोर्स अर्थात यहाँ पर कह सकते हैं दक्षिणी साझा बाजार का सदस्य नहीं है, दक्षिणी साझा बाजार का सदस्य नहीं है। तो यहाँ पर जो चिली है, ठीक है, चिली, चिली कह सकते हैं ये इस ऑर्गेनाइजेशन ये कह सकते हैं इस संगठन के अंतर्गत नहीं आता है। ठीक है, ऑप्शन आपको यहाँ पर डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा आपसे कि निगम कर संघ द्वारा लगाया जाता है और उनका विनियोजन किया जाता है। देखिए जो निगम कर है, निगम कर जो लगाया जाता है आपके संघ के द्वारा होता है और इसका जो विनियोजन करता है वो आपको कौन करता है? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा आपका सी नंबर। यहाँ पर याद रखिए राज्यों द्वारा और संघ दोनों द्वारा ही किया जाता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? सी वाला आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा आपसे कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय किस वर्ष स्थापित किया गया? और देख सकते हैं कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय जो स्थापित किया गया था, ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर हो जाएगा आपका सी नंबर 1916 में। ठीक है, कब किया गया था? 1916 ईस्वी में, कह सकते हैं बसंत पंचमी के दिन। ठीक है, समारोह जो हुआ था वाराणसी में गंगा तट के पश्चिमी रामनगर के समानांतर महाराज प्रभुनारायण सिंह द्वारा यहाँ पर कह सकते हैं हुआ था। और यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर जो आपके हिंदू विश्वविद्यालय है, ठीक है, 1916 में इसका स्थापना हुई थी। ठीक है, सी नंबर आपके यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षर जनपद कौन सा था? सर्वाधिक साक्षर जनपद आपका देखिए सबसे पहले जो आपका नाम आता है वो गौतम बुद्ध नगर का आता है, फिर कानपुर, फिर औरैया, फिर इटावा, फिर गाजियाबाद। तो इसके अकॉर्डिंग आप देखेंगे कि आपका यहाँ पर गौतम बुद्ध तो दिया नहीं गया है, तो इसके अनुसार से ऑप्शन कौन हो जाएगा? यहाँ पर बी नंबर आपको हो जाएगा कानपुर नगर, ये आपका हो जाएगा। ठीक है, पहला नंबर आपका गौतम बुद्ध नगर, दूसरा आपके कानपुर, तीसरा औरैया, चौथा आपका इटावा। ठीक है, तो इस हिसाब से कौन हुआ? B number. नेक्स्ट प्रश्न दिया है कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प निम्नलिखित में से कौन सा है? राजकीय पुष्प पूछा है और राजकीय पुष्प यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा कौन सा? बिल्कुल सही है, ऑप्शन आपका यहाँ पर डी हो जाएगा पलाश, ठीक है, पलाश है। और इसका अंग्रेजी नाम होता है फ्लेम ऑफ the forest, ठीक है, जंगल की आग, ठीक है। हिंदी नाम होता है पलाश, एक नाम और होता है ढाक, एक नाम और होता है टेसू। देखिए याद रखिएगा, इसके तीन नाम हमने आपको बताया, पलाश, टेसू और एक होता है ढाक, है ना। एक वीडियो में और भी हमने बताया था ढाक होता है। और यहाँ पर इसका वैज्ञानिक नाम होता है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, ठीक है, वैज्ञानिक नाम होता है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा, इसका वैज्ञानिक नाम होता है। नेक्स्ट प्रश्न आपसे दिया गया है कि प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता की खोज किसके द्वारा की गई थी? प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए रेडियोएक्टिवता की बात कह रहा है, रेडियोएक्टिवता की बात कह रहा है तो राइट आंसर आपका यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, हेनरी बेकरेल के द्वारा आपकी की गई थी। वहीं पर अगर बात करें कि रेडियम की खोज किसने की, तो रेडियम की खोज आपकी की थी मैडम मैडम क्यूरी ने किया था, मैरी क्यूरी या कह सकते हैं मैडम क्यूरी ने, ठीक है। यहाँ पर राइट आंसर आपको पूछा गया था प्राकृतिक रेडियोएक्टिवता, तो ऑप्शन आपका यहाँ डी हो जाएगा हेनरी बेकरेल। नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया है कि एसआई पद्धति में मूल भौतिक राशियों की संख्या है। एसआई पद्धति में मूल भौतिक राशियों की संख्या पूछा गया है और यहाँ पर आपका पैंसठ का जवाब बनेगा, ऑप्शन आपका हो जाएगा यहाँ पर आपका बी नंबर, सात मूल राशियाँ होती हैं और दो आपकी होती हैं पूरक राशियाँ, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि बहुत बार पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश के किस शहर को सिरेमिक सिटी कहा जाता है? सिरेमिक सिटी कहा जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सिरेमिक सिटी जो आपको कहा जाता है वो आपके जो खुर्जा है, ठीक है, खुर्जा जो बुलंदशहर में पड़ता है, ठीक है, खुर्जा जो आपके बुलंदशहर में पड़ता है इसे कहा जाता है आपकी सिरेमिक सिटी कहा जाता है। ये उत्तर प्रदेश शहर जो आपका है, ठीक है, देखा जाए तो दिल्ली से लगभग 45 मील आपका दूर है, ठीक है। खुर्जा जो कि अपनी पाटरी कह सकते हैं कि मिट्टी के एक प्रकार का जो बर्तन होता है इसके लिए बहुत प्रसिद्ध है, पाटरी के लिए, पाटरी, ठीक है। पाटरी क्या होता है? मिट्टी के एक प्रकार का बर्तन होता है, ठीक है। और अगले प्रश्न का आते हैं, प्रश्न आपसे कह रहा है कि इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक किसने लिखी? इंडिया डिवाइडेड नामक पुस्तक किसने लिखी? यहाँ पर सड़सठ का जवाब आपका क्या बनेगा? तो इंडिया डिवाइडेड यहाँ पर देखिए राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है इंडिया डिवाइडेड। बहुत ही पुराना क्वेश्चन है और अब भी ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि a house for mister Biswas नामक पुस्तक के लेखक कौन है? A house of a house for mister Biswas, a house for mister Biswas, इसके जो आपके हैं ये आपके वी एस नायपाल, बहुत ही चर्चित आपके हैं आपके लेखक वी एस नायपाल के द्वारा आपकी पुस्तक लिखी गई है a house for mister Biswas, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न को बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपसे दिया है कि वानखेड़े स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? वानखेड़े स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? आप हमेशा मैच देखते होंगे और देखते होंगे कि लगभग फाइनल खेला जाता है तो यहीं पर आपको देखने को मिलता है फाइनल मैच, है ना। तो वानखेड़े आपके कहाँ पर है? ये आपका पड़ता है मुंबई में। कहाँ पड़ता है? बिल्कुल सही है, आपके मुंबई में पड़ता है वानखेड़े स्टेडियम, ठीक है, डी नंबर। नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया है कि देवी माता की पूजा संबंधित थी। देवी माता और देवी माता की जो पूजा होती थी ये आपकी कहाँ पर होती थी, कौन सी सभ्यता में होती थी? तो यहाँ पर देखिए देवी माता, ये कह सकते हैं मातृ देवी, देवी माता या मातृ देवी की जो पूजा होती थी ये आपकी सिंधु सभ्यता में होती है, क्योंकि यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा आपका सी नंबर कि सिंधु घाटी सभ्यता के साथ जुड़ी हुई हैं यहाँ पर देवी माता या मातृ देवी की पूजा। समझ में आ गया? चलिए अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? सिंधु नगर आपसे पूछा है और राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो आपका चंदूदड़ो है, ठीक है, चंगुदड़ो है, यह आपका बिना दुर्ग का एकमात्र सिंधु नगर है और यह सिंधु नदी के बाएं तट पर आपका स्थित है। यहाँ से बड़ी मात्रा में प्रसाधन सामग्री मिली है, ठीक है, और यह एक औद्योगिक नगर भी था। याद रखिए जो आपका चंदूदड़ो है ये एक आपका औद्योगिक नगर था, ठीक है, और मैके ने यहाँ से मनके बनाने का कारखाना भी ढूंढा था, ठीक है, मनके बनाने का कारखाना भी आपको यहीं से ढूंढा था। अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला दिया गया है, उत्तर प्रदेश का एक छोटा सा शहर अपनी लाल मिट्टी के सजावटी बर्तनों के लिए जाना जाता है, अर्थात लाल मिट्टी। और लाल मिट्टी जो आपकी मिलेगी वो आपके लगभग आपको एवरेज में जाना है, कहाँ पर मिलेगी? तो यूपी के देखा जाए जो आपका खुर्जा है, चुनार है या रामपुर है ना, इनमें से कहीं भी आप देख सकते हैं। जैसे आपका चुनार हो गया, आपका खुर्जा हो गया, रामपुर हो गया, यहाँ पर आपकी चीनी मिट्टी के बर्तनों के लिए भी आपके हैं। तो यहाँ पर कह सकते हैं आपकी लाल मिट्टी पूछा है तो बहत्तर का जवाब आपका हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर, या आपका चुनार, ठीक है, चुनार जो आपका है यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका सी नंबर, आपका चुनार हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। चीनी मिट्टी और एक आपकी लाल मिट्टी दोनों से संबंधित आपका हो जाएगा। और अगला है कि सिंधु सभ्यता की लिपि कौन सी थी? सिंधु सभ्यता की लिपि, सिंधु सभ्यता की जो लिपि है वो कह सकते हैं कि उसमें से जो आपके चिन्ह हैं, टोटल चिन्ह आपके मिले हैं चौंसठ चिन्ह आपके मिले हैं इसमें से, ठीक है। और कह सकते हैं कि 250 से लेके 400 अक्षर तक आपके ये हैं जो कि सिलखड़ी की आयताकार मोहरे तांबे की गुटियों से आपके मिलते हैं। और कह सकते हैं कि यह लिपि अभी तक पढ़ी नहीं जा सकी है, ठीक है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर, ये आपकी अज्ञात है। सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी है? अज्ञात है, सी नंबर। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश भारतीय चाय का सबसे बड़ा आयातक है? देखिए, भारतीय चाय का आयात जो करता है वो आपका कौन करता है, कौन सा देश करता है? तो ये करता है आपको कौन? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा आपका बी नंबर, आपका रूस। देखिए यहाँ पर 2019 में देखा जाए, 2019 में तो सबसे ज़्यादा जो आपका आयात किया है वो आपकी ईरान ने किया है। किसने किया है? ईरान ने किया है। लेकिन ईरान ऑप्शन में नहीं है, तो दूसरा नंबर आपका आता है रूस का। तो पहला स्थान किसका था? ईरान का। दूसरा स्थान किसका है? तो आपका रूस का है, जिसने इकतालीस दशमलव तिहत्तर मिलियन किलोग्राम चाय का आयात किया है। वहीं पर ईरान ने तैंतालीस दशमलव छिहत्तर मिलियन किलोग्राम चाय का आयात किया है 2019 में। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पर बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका दिया है कि वर्ष में कोलकाता के पास हुगली नदी पर सिरसा में पहली जूट मिल स्थापित की गई थी। तो याद रखिए, भारत की पहली जूट मिल, भारत की पहली जूट मिल जो आपकी थी वो आपकी सिरसा में, जो कि आपके कह सकते हैं कोलकाता के पास पड़ता है, यहाँ पर स्थापित की गई थी। कब की गई थी? तो यहाँ पर पचहत्तर का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपके यहाँ पर सी, आपकी अठारह सौ नवासी में स्थापित की गई थी सिरसा नामक स्थान पर। ठीक है, और वहीं पर देखा जाए तो जूट को एक शब्द कहा जाता है, जूट को एक शब्द कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सोने का रेशा। याद रखिए, जूट को सोने का रेशा के नाम से भी मशहूर है, ये भी पॉइंट आपको याद रखना है। तो इस प्रकार के 25 प्रश्न हुए, ठीक है। और हमने आपको बता दिया है कि ट्विटर कैंपेन आपका यहाँ पर कह सकते हैं आज, जो कि 24 अक्टूबर सुबह 11 बजे, अर्थात आज के दिन यहाँ पर आपको सुबह 11 बजे आपको ट्वीट करना है। ट्वीट क्या करना है इसको भी देख लीजिए, ठीक है। और सभी लोग करेंगे क्योंकि सभी का हक है। ये समझिए कि ये हक आपके लिए है, और अगर आप लोग भी सोचेंगे चलो कुछ लोग कर देंगे तो हमारा भी नाम हो जाएगा, तो भैया ये बूंद बूंद से घड़ा भरता है। और आप लोग अगर एक एक लोग अगर नहीं सोचोगे, ऐसे सोचोगे चलो हम नहीं करेंगे, तो भैया दूसरे लोग कर देंगे। तो इंस्टॉल करिए, ट्वीट बनाइए, अपने अकाउंट बनाइए, अपनी पहचान बनाइए, है ना। बिना ट्विटर के देखा जाए तो आज कुछ नहीं है। तो आप लोग अपनी पहचान बनाइए। और इसके बाद सिर्फ आपको यहाँ पर कह सकते हैं कि आप जब इसे लिखेंगे यूपीएसआई तो तुरंत आपका आ जाएगा, ट्रेंडिंग में है वो आ जाएगा और आसानी से उसे ट्वीट कर पाएंगे, ठीक है। तो जितने लोग भी यहाँ पर हैं सभी लोग ट्वीट करेंगे, ठीक है। फॉरेस्ट गार्ड जो आपका है, जैसे फॉरेस्ट गार्ड वाले हैं तो फॉरेस्ट गार्ड करेंगे, और साथ में यहाँ पर यूपीएसआई लेखपाल वैकेंसी, ठीक है, पब्लिश यूपीएसआई लेखपाल नोटिफिकेशन, और किस में करना है तो ये जो आपका दिया गया है, ठीक है, यूपी गवर्नमेंट और माई योगी आदित्यनाथ और आपका सीओ में ऑफिस यूपी, ठीक है। तो इस पर आपको ट्वीट करना है, सभी लोग ट्वीट करेंगे, सभी से अनुरोध है, ये जो लड़ाई है आप सभी की है, हमारे द्वारा अगर होती पर्सनल तो हम यहाँ पर सिर्फ आपको न कहते कि आप ट्वीट करिए, हम अकेले कर लेते, लेकिन यहाँ पर बूंद बूंद से घड़ा भरना है, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वीट करना है, ठीक है। एक साथ अगर यहाँ पर कह सकते हैं चार पाँच लाख भी अगर ट्वीट हो जाते हैं ना, तब भी सरकार डगमगा जाएगी, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पर सभी लोग ट्वीट करेंगे, ठीक है ना। और यहाँ पर जो जो ट्वीट करेगा वो लोग यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करेंगे कि सर हम ट्वीट किया है, बाद में कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है ना। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।